वूबू। एगाइज वल्कम बैक टु माइड न्यू वीडियो तो गाइज कैसे हो आप साफ पाहले के कमेंट सेक्शन पर जरू बताना और आज गाइज नया ट्रीफ है पुंडू वाटरफॉल वाटरफॉल आज गाइज फर्स टाइम एडवेंचर जिपलाइन करने वाले हैं गाइज और अब भी है सिकीदिरी घाटी पर साथ में दोस्त लोग भी जा रहे हैं तो यहां पर रुके हुए थे गाइज कुछ मलब कि यहां पर छोटा सा वाटरफॉल मिला तो यहां पर रु लेंगे और तुरंद जाएंगे जुन्रू वाटर फॉल जपिस अभी यहां पर रुके हुए थे महादेव बाबा मंदीर है जोटा सा वाटरफॉल है यहां पर आकर के गाइस मंदीर तो अभी उपर चाड़ मैं तो पहले सूज को खोल लेते हैं गाइस और उपर जा रहे हैं गाइस यहां पर भी बहुत अच्छा जर्ना है यहां पर मंदीर है गाइस मस्ट सीन है गाइस ओ भी जर्ना होता है जंगल के बीचो बीच काफी लाजवाब होता है और यहां का नेचर गाइस सीन काफी खतरनाक है जब आप यहां पर अगर कभी भी आते हो तो यहां पर यह सिकिद्री घाटी है गाइस जाता है आपको बीच घाटी में ही ये मंदिर है चोटा साथ में बादल है और गौरी संकर और हम आप गाइस यहां से निकलते हैं और सीधा हुंडू वाटरपॉल पर मिलते हैं आपका वह से गाइस समयजबस के को हैं फाइनली गाइस पहुंच गया है रटरपॉल और पहले तो टिकटम से टिकट ले लेते हैं और कि तिन टिकट दिजिएगा बढ़िले तिन vaccin कर दो एंद पना करीशनी और इस गाड़ी पार्किंग कर लिक naar तिन तिकट है और गाड़ी का भी टीकट है यहां पर कटवाना पड़ता है गाई और अब जा रहे हैं जो एक्साइटमेंट अंदर से और बढ़ रही है ना गाईज क्या ही बताएं जीप लाइन का तो हां यहां से कुछ ना जा रहा है पाइनली जीप लाइन पे इंटर कर गया है और वहां से जाना पड़ा है रहां से सिधा वहां क्या स्केनर है अब हुआ है अब हुआ है तो फॉल का बॉर्ड भी लगा हुआ है अब फास्ट सेप्टी क्य impairment कर दो है तो हुआ है कि कüm एक हुआ है यह तो हुआ है यह कर दो है ट्रह माव हुआ है कर दो फिज वलSo 0, Od 는 क्वब्सक्त moderate झाला है क्राइब लागी रागी अगया ते नहींते अ तक्राइब है ड्लियु पर अटिम्दाई कर लेखा था आड़ा मैं ऐसे को अट जडिए हैं फिर नहीं खेंट खेंगा थे तरह को वागी औरल को पर जाया है तो फाइनाली गाई जीप लाइन एडवेंचर करने के लिए रेडी हैं और अबी आ रहे हैं उदर से टाइम है थोड़ा अल्य कि यहां पकड़ सत्थ है अपना बेट आलिक बड़ ज़ी पूर हैं कि कर दो ज़या है कि पूर्य है यहां कि वोड़ कि दिए कि आलिक पुछ रहा है खुपकरी, तोब पकरी, तैट कर्यों तो गाईज मज़ा आया बहुत मज़ा आया और अब रिटन जाना है तो रिटन जाने के लिए यहां से फिर से नीचे वाले पर जाना पड़ता है गाईज फिर से उपर शड़ना है अब फिर से रिटन जाना है तो इसके लिए फिर से उपर जा करके फिर से वहां जाना है गाईज तो मज़ा है और आप भी कभी अगर यहां पर आते हो गाईज हुन्डू वाटरफॉल तो आडवेंचर तो बनता है गाईज जीप लाइन का फर्स्ट एक्सपरियेंस अच्छा लगा मज़ा आया गाईज करके और अभी रिटन निंग जाना है यहां से व्यूज यहां का भी हुगाईज काफी लाज जवाब है उपर से कुछ और ही मज़ा आता है देखने में तो आप आते हो गाईज अगर राची उन्टू वाटरफॉल तो जीप लाइन एडवेंचर करना गाईज जर देखने हो थैले जब है कर लो तुम भी कर लो महुत मजाया फर्स टाइम की है थोड़ा सा नर्वस थे शुरू में नर्वस में स्था बट जब जब गए यहां सोहां तो सब दर खर्टम हो गया और अबर चांद से इसको भी करना है अबर चांद से गोलू का गाईज कुसी प्लेंड करने जा रहे हैं वेट पूरा डालो इतना वाजन उसाओ अब यह अब बहुत मजा है और अब नीचे जा रहे है वाटरफॉल के अब आपसोगो वाटरफॉल भी दिखाएंगे जीपलाइन करके तो मुझा है अब नीचे जा रहे हैं अब गाईज जा रहें नीचे सीडियों से नीचे उतरना पड़ता है उसके बाद आप सब को दिखाएंगा इस वाटरफॉल कितना उपर से पानी गिरता है अब टोटल कितना सेडी है यहां पर गिना नहीं लिखा हुआ था कहीं गाईज बेर ले लिये हैं और इसको जारकंट लेंग्वेज में अगर बोला जायता है और गवर कोई और बेर दोनों बोलते हैं आपके तरफ क्या घुलते एंक वोलते हैं तेंक कमेंट करके बताना सबना वाटरफॉल ऊपर से दिखे और बेर जो लियें गाइस मीठा है बहुत मीठा है तो गाइस आधा रास्ता उतर गए हैं और अभी तो कुछ ऐसा लग भी नहीं चड़ने टैम को भी लगेगा अधा उतर गये हैं और आज खाली है आज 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 इसलिए अरे तो चौदा पंद्रा के टाइम पिक्डिक के टाइम ज्यादा भीड़ चालने के जगाने निलता और अभी तो भीड़ कम हो गया है सब अपने से बनाना पड़ता है न काफी ज्यादा मेहनत लगता होगा पी य देख लिजे गाईस कितना मेहनत करना पड़ता है जोटा चोटा इतना बना रहे हैं सब कुछ अपने से बनाया ना सब कुछ अपने बनाते हैं तो वही चीज़ना ऊप ड़ Ground ज्यादा ही मेहनत करना पड़ता है आज तो जे चल ना इस अब जितना है ना गाई सब भाईया खुद से दोनों भाईया मिल करके बना रहें तो फाइनली गाईज नीचे आ गए है और नीचे का भी हो कुछ इस टाइप से हैं और यहां पर भी उतना भीड नहीं है काहिकि आज के दिन गाईज उतना भीड भड़ा का है नहीं इसलिए घूम पा रहे हैं अच्छे से अराम से पत्थल बहुत सिलिप होता है पाइर बहुत सिलिप होरा नीचे तो फाइनली गाईज आखिरकार नीचे आ गए हैं और देख सकते हैं भी कितना उपर है और वहां पे गाईज जीप लाइन का लाइन है वहां से वहां तक गए हुए थे अभी और नीचे अगर फाटो सूट वगएरा क्करना है गई तो यहां पे नीचे जाना पड़ता है वहां पे फोटो सूट होता है बहुत USDA कले यहिदा सिरे तेंए घ्लम फोल कभानी तो हमेशा ठंडा ही रहता है नहाना नहीं है अरे बापरी बरव जैसे ठंडा है फुरा पानी हाँ कस्थम से इक्डम इतना ठंडा है कि बता नहीं शकते पूरा बरव पानी फेलेगा यूटना ठंडा अभी अभी तो पानी कम है लेकिन बर्साद की दिनों में पानी बहुत ज़्यादा ही आता है तो आप सब को कैसा लगा गाई वो कमेंट में बताना और अब साम का टाइम हो गया है तो घर भी जा रहे हैं तो आई होप गाई इंजोई इस वीडियो वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करना और चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना आज की वीडि क्वीडियो देगा वीडियो अगया टो भीडियो वीडियो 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 आप